हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग टू ऑल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके प्यारे चैनल bihar adda247 पे। मैं Deepank आप सभी का स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी लोग? <clears throat> सभी को राम राम, सभी को राधे राधे और सभी पे महादेव की कृपा बनी रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन की शुरुआत करते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से। ये सेशन आपकी हर रोज़ शाम को छः से सात को होती है। शाम को छः से सात हम लोग साइंस के धुआंधार सवाल करते हैं, एक बेसिक से क्वेश्चंस करते हैं और आज वो क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। आप कह रहे थे बहुत दिनों से, आप कह रहे थे सर एक बार टॉपिक के क्वेश्चंस करा के दे, मतलब कराइए, तो मैं टॉपिक के भी क्वेश्चंस करके लेकर आया हूं और साथ में टॉपिक के साथ साथ आपको जो मिक्स क्वेश्चन होते हैं वो भी मैं लेकर आया हूं। मतलब शुरुआत में आपको मैंने, जैसे आज मैंने तीन चैप्टर्स को पकड़ा है, मैंने उठाया प्लांट हार्मोन, मैंने उसके बाद उठाया आपका मेटल्स नॉन मेटल, और फिर मैंने उठाया एसिड बेस एंड सॉल्ट। तीन चैप्टर ये हुए। उसके बाद मिक्स क्वेश्चन आपको दिखेंगे। तो एक बढ़िया सा नोट्स बनाना आप शुरू कर दीजिएगा इस सेशन का भी। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। और ये वो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपने कमेंट्स मेरे कमेंट में किया था कल के क्लास में। ये वो स्टूडेंट है जिन्होंने कमेंट किया था। यहाँ पर थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, खुशीदीप हो जाएंगी, ओपन टेटो हो जाएंगी, अंजलि, स्वाति, उजर, शिवराज, ठीक है, और जो है आपका क्या नाम है यहाँ पे सुरुचि, ठीक है, और भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं यहाँ पे, ठीक है, अनुरा, अनुरु, अनिरुद्ध हैं और बाकी बहुत सारे स्टूडेंट हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को और अच्छे तरीके से चलते हैं एक बेहतरीन लाइन के साथ। और लाइन आपके सामने है कि जीवन पथ पर कांटे भी होंगे, घनघोर अंधेरा भी होगा, तू फिसलेगा गिर जाएगा, पर हार कर कभी पर हार कर भी जीतना है तुझे, संघर्ष तेरा है तो तुझे ही लड़ना पड़ेगा। बात समझ में आया? तो बेसिक सी बात है कि जीवन पर बहुत ज़्यादा संघर्ष है, लड़ना आपको है, जीतना आपको है, सपने आपके हैं, जुनून आपका होना चाहिए, हर एक चीज़ आपका होगा। और मेहनत मैं ही नहीं बल्कि आप भी अगर कर रहे हैं तो ज़रूर इस बार सिलेक्शन आपकी होगी, ठीक है। चलिए तो आते हैं सवालों के ऊपर और सवाल आपके सामने है। इससे पहले मैं बता दूं कि विनायक बैच 5.0 आपका आने को तैयार है 26 जनवरी, एक प्रॉपर 23 जनवरी से, मतलब सॉरी 23 जनवरी से शुरुआत हो रही है, जिसमें हम लोग विनायक बैच 5.0 में हर एक बेसिक से लेकर मॉडरेट लेवल तक चीज़ों को फिर से दोबारा शुरू किया जा रहा है। तो वाई आठ सौ अड़तीस ये भी मैं बात करूंगा आप लोगों से लास्ट में। तो चलिए आते हैं सवाल के ऊपर और सवाल आपके सामने आ चुका है। जरा सवाल का जवाब देने की कोशिश कीजिएगा कि सवाल का जवाब क्या होगा। तो चलिए राधे राधे सभी को, good good evening to all, good evening सभी को, गुड इवनिंग।
सभी लोग जल्दी से आ जाइएगा और सेशन जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर सकिएगा तो आज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि आज आपको बहुत कुछ खास चीज़ें मैं बताने भी वाला हूँ। तैयार रहिएगा सभी लोग। कहता है निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड अम्ल तथा क्षार दोनों के साथ अभिक्रिया करता है, यानी कि which of the following oxide react with both acid and base. एक ऐसा मुझे ये बताइए ऑक्साइड जो आपके अम्ल के साथ और क्षार के साथ, एसिड और बेस के साथ रिएक्ट कर रहा है। जवाब देने की कोशिश कीजिएगा, सवाल का जवाब क्या हो जाएगा। चलिए जब ऑप्शन में देखिए तो यहाँ पे एल्यूमिनियम ऑक्साइड दिया हुआ है, कैल्शियम ऑक्साइड भी दिया हुआ है, सोडियम ऑक्साइड भी दिया हुआ है और साथ में पोटेशियम ऑक्साइड भी दिया हुआ है। जवाब क्या होना चाहिए यहाँ पे जल्दी बताइए। खुश रहिए, बिल्कुल खुश रहिए, आराम से खुश रहिए, खुश रहिए सभी लोग है। चलिए तो जवाब यहाँ पर क्या होगा, जवाब यहाँ पर आप लोग बी बता रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट बी बता रहे हैं, काफी ज्यादा बी लोग बता रहे हैं। तो सवाल का जवाब वैसे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड हो जाता है। एल्यूमिनियम ऑक्साइड की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर हमको ए एल टू ओ की बात कर रहे हैं, ठीक है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। और यही एल्यूमिनियम ऑक्साइड आपका क्या होता है, बॉक्साइड भी कहलाता है। ये क्या कहलाता है, ये एक बॉक्साइड कहलाता है और ये आपका एक और होता है एल्यूमिनियम का, ठीक है। उसी के साथ एक सवाल और भी बनता है, जैसे बुझा हुआ चूना जिसे कहेंगे, जला हुआ चूना जिसे कहा जाए, तो वो क्या कहलाता है, तो कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है आपका सी ए ओ जिसे कहते हैं, ये आपका कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है, इन्हें हम बूझा हुआ चूना कहेंगे। क्या बोलेंगे, इन्हीं को हम लोग बूझा हुआ चूना कहते हैं, या इसी को हम सभी क्या कहेंगे, जला हुआ चूना कहेंगे। क्या कहेंगे, जला हुआ चूना कहा जाएगा। बात समझे, जला हुआ चूना भी इसे कहा जाता है, ठीक है। क्लियर है सभी को, बहुत बढ़िया, ठीक है। अच्छा, इसमें से मुझे ये बताइए ऐसा कौन सा ऑक्साइड है जो ऑक्साइड आपका क्षार के साथ यानी बेस के साथ रिएक्ट नहीं करता। बात समझ रहे हैं, ऐसा इनमें से कौन सा ऑक्साइड है, इनमें ऐसा कौन सा ऑक्साइड होगा, जरा एक बार ये भी देखिए, इनमें से, इनमें से कौन सा ऑक्साइड है, कौन सा ऑक्साइड है जो क्षार के साथ अभिक्रिया नहीं करता, क्षार के साथ अभिक्रिया नहीं करता, यानी कि आप ये बताएंगे कि यहां पर आपका क्षार के साथ रिएक्ट नहीं करता। चलिए जल्दी से बताइए जवाब यहां पर क्या होगा, रिएक्ट नहीं करता, जवाब दीजिए जल्दी से, क्या हो सकता है। एक ऐसा ऑक्साइड इसमें से जो कि आपके बेस के साथ रिएक्ट नहीं कर रहा है, क्षार के साथ रिएक्ट नहीं कर रहा है, ऐसे को क्या बोला जाएगा? तो आप बताएंगे सर ऐसे को बोला जाता है हमारा क्या, तो वो आप बताएंगे सर यहां पर ऑप्शन नंबर डी यानी पोटेशियम ऑक्साइड जो होता है आपका, पोटेशियम ऑक्साइड आपका रिएक्ट नहीं करता है। बात समझ में आया? ठीक है, चलिए आगे चलिए, अगला सवाल आपके सामने है।
जब कोई धातु अम्ल से अभिक्रिया करती है तब एक गैस उत्पन्न होती है, ठीक। इस गैस के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सही है, ये बताइए कि आखिर में यह जब मेटल जो हमारा है वह ना metal react with acid, acid के साथ रिएक्ट कर रहा है और वो गैस इज प्रोड्यूस, मतलब गैस को प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक। कहा जा रहा है इसमें से कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। इस मामले में अगर कहा जाए कि जब भी मेटल, जब भी धातु किसी भी गैस के साथ अगर रिएक्ट करेगा तो आपको ये बात तो बिल्कुल आराम से पता होना चाहिए। मैंने इसको सवाल को बहुत पहले भी कराया था, पर मेरा वो क्वेश्चंस का पूछने का तरीका अलग था और वही सवाल दोबारा यहाँ पर आया है। जवाब देखिएगा, जैसे ऑप्शन में यह चूने पानी को दुधिया करता है, बिल्कुल नहीं। इसकी गंध तीखी होती है, अच्छा ठीक है। यह पॉप के ध्वनि के साथ जलती है, ठीक है, या फिर इसमें से एक से ज्यादा भी हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो क्या होगा, तो सवाल का जवाब यहां पर पॉप की ध्वनि हो जाएगी। बहुत बढ़िया, कुछ लोगों का जवाब यहां पर सी आ रहा है, ठीक है, तो option number C will be the right answer, और डी भी आ रहा है बहुत लोगों का। तो पॉप की ध्वनि, यहाँ पे आवाज आपको जो आएगी पॉप साउंड सुनाई देगा, तो C will be the right answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन, यदि किसी विलयन का पीएच मान तेरह है तो बताइए इसका अर्थ क्या है। मतलब देखिए, हम ये बात तो समझते हैं, वे ये मतलब ये चीज तो हम सभी लोग जानते हैं, जो पीएच वैल्यू होता है यदि वो सात से ज्यादा हो जाए, ये बात हम सभी लोग जानते हैं कि पीएच वैल्यू अगर सात से ज्यादा हो जाए तो वो आपका बेस तो होता है, यानी वो आपका क्षार होता है। ये बात तो आप सभी लोग जानते हैं, है ना। यदि पीएच वैल्यू आपका क्या हो जाए, सात से ज्यादा हो जाए, तो वो आप सभी लोग जानते हैं सात से ज्यादा वाला क्षार होता है। पर अब तेरह तो है, पर ऑप्शन के हिसाब से अगर आप देखिए तो प्रबल अम्लीय दिया है, मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, तो वीक, तो ऑप्शन नंबर ए और बी तो किसी भी संभावना पे कहीं भी नहीं हो सकता। बचेगा तो ये बचेगा, और यही आपको कंफ्यूज भी कर रहा होगा। यही दोनों आपको, मैंने कहा था सवाल वैसे ही होंगे पढ़ाए हुए, बस तरीके पूछने के अलग होंगे, और तरीका ये आपके सामने मैंने रखा है। चलिए जवाब दीजिए क्या हो सकता है। सवाल का जवाब यहां पर ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि आप यही बताएंगे स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन बोलेंगे, प्रबल क्षारीय जिसे कहा जाता है। तो option number D will be the right answer. क्या होगा? D will be the right answer, ठीक है। बहुत बढ़िया, बात समझ में आया सभी को? बात समझ में आया सभी को? चलिए आगे की तरफ चलते हैं। इनमें से कौन सा ऐसा एक अम्ल है जो नेटल के पेड़ में पाया जाता है? बड़ा ही एक आसान सा क्वेश्चन है, एक रियलिटी में आपको बताऊं तो एक बड़ा ही आसान सा सवाल है, और इसको मैंने कम से कम नहीं तो हजार गुना बताया होगा, हजार गुना सवाल। अभी मैं अगर इसका दूसरा नाम लूं तो आप अपना आराम से आप आराम से मुस्कुरा कर बताएंगे। बड़ा ही एक आसान सा सवाल है। मैंने कहा एक एसिड है और ये फाउंड हो रहा है, ठीक है, नेटल ट्री की। अब इस क्वेश्चन को देखने के बाद क्या लगता है आपको, क्या लग रहा है, जल्दी से बताइए। इस सवाल को बहुत आराम से करने की जरूरत है।
बहुत आराम से करिएगा। ऑप्शन में मेथेनोइक एसिड भी है, सिट्रिक भी है, एथेनोइक भी है और आपका ऑक्जेलिक भी है। चलिए जवाब दीजिए, क्या लगेगा आपको, सवाल का सही जवाब क्या होगा यहां पर? ठीक है, जल्दी से बताइए सवाल का जवाब क्या होगा। तो आप ये बताएंगे कि इस सवाल का जो जवाब है वो आपका यहां पर मेथेनोइक होगा। अब आप हमसे पूछेंगे सर आपको कैसे पता चला कि नेटल में मेथेनोइक एसिड होता है? तो एक बेसिक सी बात है मेरे दोस्त, यहां पर नेटल के बाद ब्रैकेट में बिच्छू लिखा मिलेगा आपको। जब पेपर में यह सवाल आएगा तो ब्रैकेट में आपको बिच्छू लिख कर देगा, और बिच्छू का डंक आपको पता है कि मेथेनोइक एसिड होता है, याद आया? तो वहां पर स्कॉर्पियन, यहां पर बिच्छू लिखा मिलेगा, तो आप समझ सकते हैं सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखिए, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड जल में वियोजित होने पर क्या बनाता है? ये देखिए आपका what does sulphur dioxide do when it's dissolve in water. मैंने कहा था ना मैं एसिड बेस साल्ट टॉपिक से क्वेश्चन लेकर आया हूं। अम्ल, क्षार एवं लवण से जितने भी क्वेश्चंस आपके हैं, मैं 10 क्वेश्चन वहां से उठाया हूं, 10 क्वेश्चन मेटल नॉन मेटल से उठाया हूं, बाकी 10 क्वेश्चन प्लांट हार्मोन से उठाया हूं, बाकी आपको 15 क्वेश्चन मिक्स मिलेगा। तो हर एक टॉपिक से अब क्वेश्चंस मेरी क्लास में मिलना शुरू हो जाएगा आप लोगों के लिए। ठीक है, और बहुत कुछ नया भी होने वाला है, वो भी मैं आपको इसी क्लास में लास्ट में बताऊंगा कि नया क्या हो सकता है। ठीक है, सवाल का जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से बताइएगा। आप ये कहेंगे सर सवाल का जवाब जो होगा उसे सल्फ्यूरस एसिड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सल्फ्यूरस एसिड कहा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आपके जवाब में बिल्कुल सही माना जाएगा। कैसे पता चला सर, फार्मूला अगर आया तो वहां पर हम सब क्या कर सकते हैं? देखिए यहां पर कहा गया है सल्फर डाइऑक्साइड है, पानी के साथ आप रिएक्ट करा रहे हो, अभिक्रिया करा रहे हैं, पानी के साथ रिएक्ट करने पर यह आपका सल्फ्यूरस ऑक्साइड बनाएगा, that is H two S O three बना लेगा। क्या बना लेगा? H two S O three बना लेता है। ये बात आपको क्लियर है, तो option number B will be the right answer. एक सवाल मेरा और आपसे रहेगा, सल्फ्यूरिक एसिड का मुझे पीएच वैल्यू जरा बताइए, सल्फ्यूरिक एसिड का पीएच वैल्यू कितना होता है? सल्फ्यूरिक एसिड का पीएच वैल्यू बड़ा ही एक आसान सा सवाल आपसे पूछा मैंने, सवाल का जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। पीएच वैल्यू सल्फ्यूरिक का क्या होगा? आप ये बताएंगे कि सर पीएच वैल्यू की जब भी बात होगी तो मुझे इसका अंदाजा लग चुका है, यहां पे जवाब के तौर पे होगा जीरो से लेकर एक दशमलव पांच। इसका पीएच वैल्यू क्या होता है? जीरो से लेकर एक दशमलव पांच होता है। बात समझ में आया सभी को? ठीक, आगे चलिए। अम्लीय वर्षा का पीएच मान कितना होता है? What is the pH value of acid rain? अब ये कहोगे सर आप वही सवाल दोबारा करा रहे हो, पर आप एक बार नजर फेर के देखिए, क्या आपको लग रहा है कि सवाल वही है? क्या आपको लग रहा है कि सवाल वही है?
मैंने ये कहा था कि एसिड रेन, अम्लीय वर्षा, एसिड रेन का पीएच वैल्यू जो होगा वो पांच दशमलव कुछ होता है, चार होता है, छह होता है, ये बात आप समझ, समझते हैं। पर ऑप्शन में एक बार दोबारा देखिए, देखिए ये तो नहीं होगा, सी और डी तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि साथ साथ लिखा हुआ है, ये गलत है, एसिड तो नहीं कह सकता। हाँ, इन दोनों में से अब आप बताइए तो जवाब क्या होगा, जल्दी बताइए, जवाब दीजिए, क्या लगता है आप लोगों को? बी और सी पांच दशमलव छह आ रहा है, बी और सी और ए में कंफ्यूजन शुरू हुआ है। जवाब यहां पर क्या होगा, तो जवाब यहां पर जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, पांच दशमलव छह से कम होता है। एसिड रेन की जो पीएच वैल्यू होती है वो पांच दशमलव छह से कम होती है। अच्छा, उसके बाद अगला सवाल देखिए, अपच के उपचार के लिए किस प्रकार की दवाओं का उपयोग तैयार किया जाता है? मतलब यह है कि what type of medications are used to treat indigestion. मान लीजिए किसी को अपच हो गया, कोई खाना ज्यादा खा लिया है ना, कहीं किसी भूखा रहा होगा या भूख लगी होगी, खाना ज्यादा खा लिया, खाना ज्यादा खा लेने पर अगर वो खाना पचा नहीं, अचानक से आप जब खाली पेट होते हैं तो पेट दर्द करता है, फिर जब आप उस समय खाना खा रहे होते हैं तो उस वक्त शुरू में दर्द करता है, फिर जब से पेट भर जाता है वो सही हो जाता है। तो जो दर्द हुआ, खाना खाया, पचा नहीं, वो आपको सही करने के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे आप लोग यहाँ पर, उसके लिए जल्दी से एक बार सवाल का जवाब बताइए। बड़ा ही एक प्यारा सा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, बड़ा नया सवाल लेकर आया हूं, ये क्वेश्चन आपके लिए मेरे तरफ से रहेगा। ये जी ओ आर डी का मतलब किसको पता है? जी ओ आर डी का मतलब किसको पता है? चलिए जल्दी से बताइए मुझे, जी ओ आर डी का मतलब किसे पता है? सर ये स्टमक से संबंधित है, मैं आपको बता दूं ये अमाशय से संबंधित है, ये आपके पेट से, आपके अमाशय से संबंधित है ये नाम। अब जल्दी से मुझे बताइए जी ओ आर डी का मतलब किनको पता है, किनको नहीं पता, बिल्कुल भी नहीं। चलिए <clears throat> जवाब दीजिए। देखिए जी का मतलब तो गैस्ट्रो आपको याद आ जाना चाहिए था, ठीक है। ओ का मतलब आपको पता ही होगा, नहीं पता तो गैस्ट्रो ओसियोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज जिसे कहते हैं, बात समझ आया? ओसियोफेगस होता है ना, ओसियोफेगस होता है, तो गैस्ट्रो ओसियोफेगल, यहां पर क्या होगा, गैस्ट्रो ओसियोफेगल आपका याद रखिएगा, गैस्ट्रो ओसियो, ठीक है, गैस, गैस्ट्रो ओइसो, ठीक है, सॉरी, गैस्ट्रो ओइसोफेजियल, गैस्ट्रो ओइसोफेजियल जो होता है ये आपका रिफ्लेक्स डिजीज होता है, ये एक रोग होता है, ये आमाशय के अंदर पेट में आपके एक रोग होता है जिसे जी ओ आर डी के नाम से जानते हैं। तो gastro oeso, sorry, gastro oesophageal phageal reflux disease आपका होगा, जी ओ आर डी जिसे बोला जा रहा है, ठीक है। जठर ग्रसनली प्रतिवाह प्रयोग जो है रोग, ठीक है, जठर ग्रसनली प्रतिवाह रोग इसे कहा जाता है, ठीक। ऑप्शन नंबर सवाल का जवाब क्या होगा, एंटीबायोटिक आप बताएंगे, ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं एंटीबायोटिक, जो कि बिल्कुल गलत है, जो कि बिल्कुल गलत है। बहुत लोगों का ए मैंने देखा यहां पर, अभी भी एंटी, एंटीबायोटिक आ रहा है। सवाल का जवाब एंटी एसिड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
हम लोग इनो का खाते हैं, पुदीन हरा इस्तेमाल करते हैं, तो option number C will be the right answer यहां पर होगा। ठीक है, बात समझ में आया? अच्छा, एक सवाल मेरी तरफ से और है, जल्दी से बताइए मिल्क ऑफ मैग्नीशिया किसे कहा जाता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का मुझे फार्मूला का नाम बताइए, क्या होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का? चलिए जल्दी से मुझे बता। अब आप मुझसे पूछेंगे सर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का यहां पर क्या संबंध है? आपको पता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया हमारे शरीर में, जो हमारे शरीर का जो अमाशय है, उस अमाशय में अमाशय की अम्लता को कम करता है। स्टमक में जो एचसीएल है ना, एचसीएल का मात्रा एक एसिड है, एक अम्ल है, उस अम्ल को कम करने का काम, उस अम्लीयता को कम करने का काम करता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। हमारे अमाशय के अंदर, अमाशय का मतलब है हमारे स्टमक में क्या कर रहा है, हमारे स्टमक में अम्लीयता का जो है क्या करता है, अम्लीयता को कम करता है। बात समझ में आया? अम्लीयता को क्या करता है, अम्लीयता को कम करता है। तो इसका मतलब है कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया को मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के नाम से जाना जाता है। क्या ये बात समझ में आया सभी को? मैग्नीशियम क्लोराइड नहीं कहेंगे, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, आप सब बहुत सही जवाब दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन आराम से करिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा। ऐसे सोचकर, ऐसे क्वेश्चन, ये सोचकर एक क्वेश्चन करिए जी कि जब ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जब आप बैठोगे वैसे ही सोचकर आपको क्वेश्चन का जवाब देना है, जैसे आप एग्जाम में बैठकर सोचकर करेंगे, ठीक वैसे ही करिए। अम्ल एक पदार्थ है जो कि एसिड is a substance जानते हैं, विच एक प्रोटॉन दान करता है या एक इलेक्ट्रॉन युग्म को स्वीकृत करता है या जल में हाइड्रोजन आयन देता है, या फिर ये सभी बातें इनके नजर में सही हैं। एसिड की बात कर रहे हैं, अम्ल की बात किए हैं, जल्दी बताइए जवाब यहां पर क्या हो सकता है। और सेशन आराम से समझकर अच्छा लगा तो सेशन शेयर करिए जरूर, लाइक भी करिए और शेयर भी करिए, ठीक है। जवाब देते रहिए सभी लोग। तो मेरे हिसाब से जो जवाब होगा यहां पर एसिड की अगर बात करें ना, तो आपने ये तो पढ़ा ही है और आपको पता है जब कोई इलेक्ट्रॉन देता है तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज भी आ जाता है, तो पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन का होता है। तो दो बातें तो सही निकली, इसका मतलब कि all of these will be the right answer, all of this will be the right answer. आपका ऑप्शन नंबर डी भी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा और इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट कर लेता है, मतलब उसके ऊपर चार्ज दिखने लगता है, तो option number D will be the right answer हो जाएगा। क्लियर? बहुत बढ़िया। अगला, अम्लीय विलयन की पहचान के लिए निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग किया जा सकता है? Which of the following substance can be used to identify the acidic solution? जब किसी भी अम्लीय के विलयन को पहचानना हो कि क्या ये एक एसिड है या नहीं है, या ये बेस है या नहीं है, तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे, हम क्या इस्तेमाल करेंगे जल्दी से बताइए। आपको पता होगा कि एसिड के साथ हमेशा बेस ही रिएक्ट करता है, और यहां पर मैं एज अ बेसिक बेस के तौर पे, क्षार के तौर पे किसका इस्तेमाल करना, करना चाहूंगा, जल्दी से मुझे जवाब देने की कोशिश करें। देखिए पेपर में एक सवाल पूछ सकता है आपसे, जैसे आपसे कहा जाएगा दुर्बल अम्ल, आपसे मान लीजिए सवाल ये कहा कि दुर्बल अम्ल है, ठीक है, जवाब ये आपको देना है, दुर्बल अम्ल का मतलब होता है वीक एसिड है, ठीक है, और ये वीक एसिड आपका यदि स्ट्रांग बेस के साथ जब भी कभी प्रबल क्षार के साथ अभिक्रिया करेगा, ये सवाल ऐसे ही पेपर में भी आ सकता है आपके, ऐसे रिएक्शन दे देगा कि जब ये स्ट्रांग बेस के साथ रिएक्ट करेगा तो बताइए कि यहां पर क्या बनकर मिलेगा हमें, क्या मिलेगा हमें, हमें दो चीजें मिलेंगी, एक तो हमें पानी मिलेगा, एक तो हमें पानी मिलेगा यानी वाटर मिलेगा, ठीक है, और दूसरा हमें क्या मिलेगा तो आपका क्षारीय लवण मिलेगा। क्या मिलेगा? क्षारीय लवण मिलेगा, अल्कलीन सॉल्ट मिलेगा, ठीक है, क्षारीय लवण मिलेगा आपको, ठीक है, यानी अल्कलीन, अल्कलीन, अल्कली सॉल्ट आपको मिलेगा। ये चीज हमें तब मिलेगा जब यह दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे। पर इस सवाल का जवाब हमें क्या मिलेगा? के एन ओ थ्री मिलेगा, पोटेशियम नाइट्रेट मिलेगा। Option number B will be the right answer, option number B will be the right answer, ठीक है। मतलब यह है कि के टू एस ओ फोर नहीं होगा, सवाल का जवाब के एन ओ थ्री होगा, मतलब पोटेशियम नाइट्रेट होगा। क्या मुझे कोई बताएगा कि ये जो नाम देख रहे हैं, अभी मैंने पढ़ाया भी है आप लोगों को, तो मुझे बता पाएगा कोई कि ये जो नाम आप देख रहे हैं ये नाम किस, किस कौन से सॉल्ट का नाम है, किस सॉल्ट का नाम है, ये कौन से लवण का नाम है? चलिए एक सवाल ये भी आपसे मैंने पूछ लिया, जरा इधर ध्यान दीजिएगा, इधर आप लोग ध्यान से देखिएगा। देखिए क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है ना पेपर में, हमें ये तो नहीं पता नहीं कि क्या आएगा, ऐसा तो नहीं कह सकते कि हाँ हमें पता है ये आएगा, हाँ, पर हमें जितना अंदाजा लगाया गया है वो बिल्कुल एकदम सही और सही लगाया गया है। कोई कोई सवाल इस तरीके से पूछेगा, बताइए इनमें से इस लवण का नाम बताइए, लवण पूछेगा, साल्ट पूछेगा, सोडा नहीं पूछेगा, लवण पूछेगा, साल्ट पूछेगा, तो आप वहां पर क्या जवाब दे सकते हैं, आप वहां पर क्या जवाब दे सकते हैं? तो आप एक चीज जवाब देंगे, क्या देंगे ध्यान से सुनिएगा, सोडियम कार्बोनेट इसका नाम नहीं बोलेंगे आप, बिल्कुल गलत आप बता रहे हैं, या आप बिल्कुल गलत बता रहे हैं। सोडियम कार्बोनेट आपने देख के बता दिया, देखकर सिंबल को नहीं, इसे वॉशिंग सोडा कहते हैं। इसे वॉशिंग ऑप्शन में सोडियम कार्बोनेट देगा ही नहीं, वो वो कहेगा कौन सा भैया लवण है, और लवण में ऑप्शन में वॉशिंग सोडा पूछेगा। N A two C O three आपको याद आया होगा कि सोडियम कार्बोनेट जिसे हम वॉशिंग सोडा कहते हैं, बात समझ में आ गया। बेकिंग सोडा नहीं होगा, वॉशिंग सोडा हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। इसीलिए कहा था बैच में मैंने इसको बताया भी था आप लोगों को। चलिए खैर कोई बात नहीं, अगला इधर देखिए, अब यहां पे हार्मोन के क्वेश्चन शुरू होंगे, प्लांट हार्मोन के। पादपों से परिपक्व पत्तियों और फलों को गिरने को प्रेरित करने वाला पदार्थ किसके कारण उत्पादित होता है? ये क्वेश्चन मतलब एक बार ये सोचकर सोचिए कि यही सवाल आपके एग्जाम में आया, आप एग्जाम को इस सवाल को अगर आए, आपके एग्जाम में अगर ये सवाल आएगा तो आप इसको कैसे सही करेंगे, कैसे इसका जवाब देंगे, क्या आपके मन में अगर ऐसा फील है तो आप इस जवाब को दीजिए। जवाब क्या होगा यहाँ पे, क्या लग रहा है? और बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई कीजिए, कोई समस्या नहीं है, आप आराम से अच्छे से बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई कीजिए, कोई डर कोई जल्दबाजी नहीं, बिल्कुल रिलैक्स होकर पढ़ाई करना है आप लोगों को। बस एक छोटा सा काम है, पढ़ाई करिए, अच्छे से पढ़ाई करिए, खाना खाइए, मम्मी पापा के साथ थोड़ा बैठिए, समय दीजिए उन्हें, वो चीजें सही हो जाती हैं अब, ठीक है। चलिए यहां पर ऑप्शन की अगर बात करें तो हम उसे बोलेंगे एब्सिसिक एसिड। उसे हम सब क्या बोलेंगे? एब्सिसिक एसिड बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एब्सिसिक एसिड, जिसे एबीए के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? एबीए के नाम से भी जाना जाता है। इनमें से ऐसा कौन सा हार्मोन है? चलिए जरा मुझे बताने की कोशिश करिएगा, इनमें से ऐसा कौन सा पादप हार्मोन है जो कोशिका विभाजन में मदद करता है? ऐसा इनमें से कौन सा पादप हार्मोन है जो आपका कोशिका के विभाजन में, पादप के अंदर यानी पौधे में, प्लांट के अंदर पौधे में आपके कोशिका विभाजन में मदद करता है? ऐसे हार्मोन का नाम बताइए। आप क्या जवाब देंगे? आप क्या जवाब देंगे? चलिए जरा बताइए जवाब क्या होगा आप लोगों का, जवाब क्या होगा आप लोगों का? चलिए जल्दी से बताइए। यहां पर मेरे सवाल का जवाब क्या होगा? जैसा हार्मोन जो कोशिका विभाजन में मदद कर रहा है, आप इसे बोलेंगे सर, आप बोलेंगे साइटोकाइनिन। आप क्या बोलेंगे सर? आप बोलेंगे सर इसे साइटोकाइनिन कहा जाता है। ठीक है, क्लियर, बहुत बढ़िया। सेशन थोड़ा सा आगे लेके चलिए, बढ़िया सा सेशन को आगे लेके चलना है। इनमें से कौन एक बीज है जो प्रसुप्ति नियंत्रित करने वाला निरोधक पदार्थ नहीं है? जल्दी बताइए। मतलब एक ऐसा एसिड, मतलब एक ऐसा हार्मोन पूछा जा रहा है जो इनहिबिटरी सबस्टेंस है, कंट्रोलिंग सीड डॉर्मेंसी, बीज को अंकुरण होने से रोकता है, बीज को अंकुरित होने से रोकने वाला हार्मोन होगा, क्या होगा? देखिए जवाब आता हो करिए, नहीं आता है डर रहे हो आप लोग, भाग रहे हो, सोच रहे हो नहीं होगा मुझसे, ऐसे नहीं होता है मेरे दोस्त। आप एक एग्जाम क्वालिफाई करना, आप ये क्यों नहीं सोच रहे हो आप एक गवर्नमेंट एग्जाम को जॉब, जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप वही एग्जाम, आप एक कॉलेज और स्कूल वाला एग्जाम समझ रहे हैं इस एग्जाम को, आप ये नहीं समझ रहे इस एग्जाम के बाद डायरेक्ट आपकी नौकरी लगेगी, आपकी नौकरी की एग्जाम है ये, आपको पढ़ाई नहीं करना इसके बाद, आपको सीधा नौकरी मिलेगा, वो भी सरकारी। अगर आप ये सोचकर पढ़ोगे ना तब आपको जो है थोड़ा सा लगेगा कि नहीं पढ़ना जरूरी है, आप तब आपका स्मार्ट स्टडी शुरू हो जाएगा। और आप आज भी यही सोच के पढ़ रहे हैं कि सर ये तो स्कूल वाला पेपर हो गया, ये तो जैसे एंट्रेंस एग्जाम दिया करते थे बहुत पहले, ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है सर। ये वो परीक्षा है जिसके बाद आपके सर घर की नक्शे बदल जाएंगे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका मान मर्यादा सब आपको वापस मिल जाएगा, आपको जो आज सुनने को मिल रहा है वो सब सुनने को बंद हो जाएगा उस समय पे, कोई नहीं सुनाएगा, फिर आप लोगों को हो सकता है सुनाना शुरू कर दे। ठीक है, तो यहां पे जवाब क्या होगा हमारा? जिब्रेलिक एसिड होगा। Option number C will be the right answer. यहां पर option number C will be the right answer हो जाएगा, जिसे हम सब यहां पर ऑप्शन नंबर सी बोल रहे हैं। ठीक है, क्लियर है? यहां पर अगर जिब्रेलिन की बात करते हैं, याद रखिएगा ये एक ऐसा एसिड है, ये एक ऐसा अम्ल है, मतलब एक ऐसा हार्मोन है, पादप हार्मोन है, सॉरी, ये एक ऐसा हार्मोन है जो बीज में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? बीज में पाया जाता है। ये कहीं फल पत्ती कहीं नहीं देखने को, कहीं लिप्स या स्टेम में, कहीं फ्रूट्स में नहीं देखने को मिलेगा। ये सीड में पाया जाने वाला हार्मोन है, पहली बात। दूसरी बात, जो आपका एब्सिसिक एसिड है ना, हमेशा याद रखना ये वृद्धि को रोकने का काम करता है। ये हमेशा पादप की जो वृद्धि है उस वृद्धि को रोकता है, प्लांट के ग्रोथ को रोकने का काम करता है। प्लांट के ग्रोथ को क्या कर रहा है? प्लांट ग्रोथ के स्टॉप करने का काम कर रहा है, रोकने का काम करता है। ठीक है, क्या करता है? स्टॉप करने का काम करता है, रोकने का काम करता है। ठीक है, बात समझ आया? ठीक है, चलिए आगे देखिए, इनमें को इसको सुमेलित करने की बात कर रहा है, जल्दी से बताइए क्या होगा जवाब यहां पर। इसको सुमेलित करने की बात कर रहा है, जल्दी से बताइए। यहां पर सुमेलित की बात हो रही है, यहां एक तरफ हार्मोन दिया हुआ है, उसके बाद यहां पर आपको एक तरफ क्या दिया, इसके कार्य दिए हुए हैं। चला मिलाइए तो एक बार सही, क्या होगा सवाल का सही जवाब। ऑक्सीन का काम क्या है, जल्दी से बताइए। ऑक्सीन का काम क्या है, जिब्रेलिन का काम क्या है, साइटोकाइनिन का काम क्या है, एब्सिसिक एसिड का काम क्या है। देखिए आपको एक बात तो पता है कि सी का काम दूसरा वाला यानी कोशिका विभाजन का काम साइटोकाइनिन करता है, तो सी का दूसरा अगर कहीं दिखाई दे रहा हो तो सी का दूसरा मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है, मतलब option number B will be the right answer. Option number B will be the right. ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। B will be the right answer. बड़ा आसानी से आप पहचान सकते थे। अब इसमें गलती मत कीजिएगा, इसमें आप गलती मत कीजिएगा, ठीक है, क्लियर। तो B will be the right answer. Match the column में केवल एक पता हो जाना चाहिए, एक का करेक्शन सही होना चाहिए और ऑप्शन देख लेना चाहिए, जवाब खुद पर खुद निकल कर चला आएगा, है ना, ठीक है। एक खेत में घासपात को समाप्त करने के लिए कौन सा पादप हार्मोन उपयोग में लाया जाता है? मान लीजिए कि खेतों में घास होती है, उन घास को आपको हटाना है, घास को क्या करना है, हटाना है। आप किस पादप हार्मोन का छिड़काव करेंगे जिससे कि वो आपका घास बिल्कुल समाप्त हो जाए? ऑप्शन में आईबीए दिया है, ऑप्शन में आपका इंडोल एसिटिक एसिड आईए दिया है, एन डबल ए दिया है या फिर टू फोर डी दिया हुआ है। जल्दी से बताइए। टू फोर डी का मतलब होता है टू फोर डाई क्लोरोफेनॉक्सी एस्टिक। यहां पर टू फोर डी का मतलब होता है टू फोर डाई क्लोरोफेनॉक्सी एस्टिक। तो इस सवाल का जवाब भी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि टू फोर डी का इस्तेमाल करेंगे जिससे हम घास घास पात को, घसवार को खत्म कर सकते हैं। बात समझ में आया सभी को? ठीक है। आज कम से कम आज सेशन को कम से कम नहीं तो कम से कम अट्ठारह उन्नीस सौ प्लस में लेके चलिए, चलना है आपको। और अभी हमारे स्टूडेंट, अभी कम से कम 200 स्टूडेंट अब तक जुड़ जाने चाहिए थे यहाँ पे। क्या हुआ है, आप हार क्यों मान रहे हैं? थकना मना है, बिल्कुल भी, बिल्कुल थकना मना है, है ना। चलिए इनमें से किस रासायनिक प्रकृति का जो है पीजीआर मादक उत्पादन में सहायक होता है? ये बताइए कि which of the following chemical nature of PGR, क्या बोलते हैं पीजीआर का जो है helpful in producing drugs, producing drugs. बड़ा ही एक अच्छा सा सवाल आपसे पूछा हूं मैं, जवाब थोड़ा सा अलग है। सवाल का जवाब वैसे टर्पीन हो जाता है और टर्पीन में यहां पर याद रखना इसका प्राकृतिक होता है जिब्रेलिन। ये जिब्रेलिन की ही बात कर रहा है, टर्पीन यानी आपका जिब्रेलिन की चर्चा हो रही है, बस नाम थोड़ा बदल दिया मैंने तो टर्पीन ही सवाल का जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए ठीक है आगे देखिए, इनमें से कौन सी धातु का गलनांक बहुत ज्यादा होता है? विच ऑफ, अब देखिए यहां पर, यहां पे आपका मेटल्स नॉन मेटल शुरू हो गया। एक ऐसा धातु जिस धातु का गलनांक मेल्टिंग पॉइंट्स बहुत ज्यादा है, बताइए क्या हो जाएगा। ऑप्शन के तौर पे आपके सामने एल्यूमिनियम दिया है, लोहा दिया है, गोल्ड दिया है, सिल्वर दिया। जब ये क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में मिलेगा ना, जब परीक्षा हॉल में आप बैठोगे और आपके पेपर में ये सवाल जब आएगा, मैं सच बताता हूं उस समय का जो वातावरण वहां पे होगा, उस वातावरण में ये सवाल भी इतना हार्ड लगेगा कि आप बता भी नहीं सकते हो, क्योंकि वो उस समय पे प्रेशर होता है एग्जाम का, एग्जाम टाइम का प्रेशर होता है। आप अभी मुझे वीडियो में देख रहे हो, यूट्यूब पे देख रहे हो, ऑनलाइन मोबाइल रखा है सामने, आप पढ़े तो आसान लग रहा है, बट यही चीज जब आप एग्जामिनेशन में बैठोगे तो ये छोटे छोटे सवाल भी आपको हार्ड लगने लगेंगे, और इसमें कुछ भी नहीं है। वैसे देखिए ना, यहां भी बहुत लोगों को हार्ड लग रहा है, ए और सी बता रहे हैं जी, बिल्कुल गलत है, ए भी नहीं होगा और सी भी नहीं होगा। यहां पे सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, आयरन होता है। यहां पे सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, आयरन होगा। ये बात आप लोग याद रखें। मुझे लगा था कि आप लोग ए बताएंगे, मैंने कहा था उच्च गलनांक, गलनांक बहुत ज्यादा है तो option number B will be the right answer. A गलत है सर, ए बिल्कुल गलत होगा। ठीक है, इनमें से कौन सी धातु की तन्यता अधिक है? मतलब कहा यह जा रहा है कि which of the following metals has greater tensile strength, जिनकी जिनको ताना ज्यादा जा सकता है। तन्यता का मतलब समझते हैं, तन्यता तन्यता का मतलब ये होता है जिनको आप तान सकते हो ज्यादा, और किसको ताना जा सकता है ज्यादा ये बताइए जल्दी से, एक बार जल्दी से बताइए जी। आयरन मैन ऑफ इंडिया पूछ रहे हो, iron man of India Sardar Vallabh Bhai Patel को बोला जाता है। Thirty first of October, statue of आपको याद ही होगा, यूनिटी की बात करें, है ना। चलिए इस सवाल का जवाब बताइए क्या होगा। सोना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी गोल्ड होगा, गोल्ड जिसे हम लोग ए यू से डिनोट करते हैं, ये याद रखना। ठीक, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं, अगला चीज देखते हैं। वे धातु जो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करती है, मतलब यहां पर वो मेटल्स की बात कर रहा है, वो धातु की बात कर रहा है जो कि आपका रिएक्ट नहीं करता है ऑक्सीजन के साथ। तो जवाब क्या लगता है आप लोगों को, क्या होना चाहिए? यहां पर मैंने यह कहा कि ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट न करने वाली मेटल्स का नाम बताइए जो बिल्कुल नहीं रिएक्ट करता। जवाब दीजिए क्या होगा, एक बार सवाल का जवाब बताइए क्या हो सकता है। जी जवाब दीजिए, क्या लगेगा आप लोगों को? बहुत बढ़िया, हाँ ऑप्शन नंबर गोल्ड आ रहा है, सी आ रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पर आपका जवाब गलत है सी वालों का, डी वाले भी गलत है हमारे, बी होगा सिल्वर और गोल्ड होगा, ठीक है। सपने देखे थे ना कल रात में आप लोगों ने, सपना तो आप लोगों ने देखा था ना रात में सोने से पहले। कभी कभी सपने में भी आप सोते सोते बहुत गहरी नींद में भी आपके पास नींद में ऐसा दिखता है कि आप एक बहुत बड़े ऑफिसर बन गए और आप कल को एक बढ़िया सा गाड़ी, लग्जरी गाड़ी में बैठकर अपना बढ़िया पैंट शर्ट पहनकर आप चलते आ रहे हैं। आता है सपना, फिर सुबह उठते हैं फिर वो गायब हो जाता है। बड़ा दर्द होता होगा नहीं? और उसको जल्दबाजी करने के लिए कितनी जल्दी हम उस चीज को पालें, आप लगे तो हो, ये तो है, ठीक है। चलिए, बोरेक्स या सुहागा कौन सी धातु का यौगिक है? देखिए मैंने आज ही इस क्वेश्चन को कराया था, आज ये चीज मैंने पढ़ाया भी था बैच में। बोरेक्स और सुहागा, ये सवाल बताइए कि कंपाउंड ऑफ विच मेटल। अब इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो भी देंगे, जो नहीं पता वो भी देंगे। बोरेक्स का मैंने बहुत अच्छे से बताया था कि बोरेक्स का इस्तेमाल कहां कहां पर होता है, मैंने फार्मूला भी बताया था, है ना, N A two C R two B four O seven का बताया था कि नहीं बताया था। तो जवाब के तौर पर क्या लगना चाहिए आपको, एन ए टू मतलब आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, मतलब आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, जिसे हम सोडियम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सोडियम बोला जाता है। बात समझ में आया? ठीक है, चलिए आगे देखिए, इनमें से कौन सी धातु का प्रतीक सही नहीं है? मतलब which of the following metal is not, मतलब सिंबल जिसका सही नहीं पूछा जा रहा है, एक ऐसा जो है सिंबल नहीं है। चलिए जवाब दीजिए क्या होगा। यहां पर सवाल का जवाब बताइए कि आखिर में इस सवाल का जवाब क्या हो सकता है। जवाब क्या लगता है आप लोगों को? और जो लोग बहुत लेट से जुड़ते हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है कि टाइम होती है शाम को छह बजे, सीधा छह बजे क्लास में एंट्री कर लिया करें। प्रेजेंट यानी कि आप अपने अटेंडेंस लगा दिया करें, सीधा छह बजे क्लास होगी, हर रोज होती है। इस सवाल का जवाब आपको क्या बताएंगे? मैग्नीशियम बताएंगे। मैग्नीशियम का सिंबल एमएन नहीं होता। आप पारा बता रहे हैं, आप बिल्कुल गलत बता रहे हैं। जो लोग पारा बता रहे हैं वो बिल्कुल बहुत गलत है। इसका मतलब आपका बेसिक एकदम कमजोर है, आपको भी पढ़ने की बहुत ज्यादा जरूरत है, बहुत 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 ज्यादा। ये सच्चाई है, इसको मानिएगा। ए विल बी, यहां पर मैग्नीशियम एमएन से नहीं दर्शाया जाता, मैग्नीशियम को एमजी से दर्शाया जाता है। और एमएन का मतलब होता है मैग्नीज, एमएन का मतलब क्या होता है? मैग्नीज होता है, मैग्नीज। ये मैग्नीशियम का फॉर्मूला ये होता है, ये नहीं होता। बात समझ में आया? इसीलिए मैंने कहा था ना, छोटे छोटे सवाल भी भारी पड़ते हैं जब प्रेशर आपके ऊपर होगा। वहां तो और भी ज्यादा प्रेशर होगा परीक्षा हॉल में, तब क्या कीजिएगा? वहां तो बताने वाले भी मैं नहीं हूंगा उस समय पे, कैसे संभालेंगे? इससे अभी से तैयारी इतनी अच्छी करिए कि मजा आ जाए। डेली क्लास में आके चीजों का नोट्स बनाइए।
वह यौगिक जिसे क्विक लाइम भी कहा जाता है, एक ऐसा कंपाउंड है जिसे हम सब क्विक लाइम के नाम से जानते हैं। एक बड़ा ही आसान सा सवाल है, जवाब देने की कोशिश कीजिए क्या होगा। तो यहां पर क्विक लाइम की जब बात करेंगे तो हम उसे कैल्शियम ऑक्साइड बोलते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड बोलेंगे, ऑप्शन नंबर डी उसे बोला जाता है, ठीक है, जिसे कैल्शियम ऑक्साइड बोला जाता है। बात समझ में आया? ठीक, आगे चलिए। धातुओं के परमाणु क्रमांक से संबंधित कथन कौन सा सही है? एक तरफ एटॉमिक नंबर लिखा है, एक तरफ उनका परमाणु संख्या लिखा है और एक तरफ उन धातुओं के नाम लिखे हैं। मेटल्स हैं सभी के सभी, ये सभी के सभी एक मेटल्स हैं, इसको लिख लीजिएगा। तो मेटल्स के मेटल्स के एटॉमिक नंबर में पूछ रहा है कौन सा सही है, क्रमांक सबसे सही पूछा जा रहा है। जवाब दीजिए क्या लग रहा है आपको, कौन सा सही लग रहा है ये बताइए। कि अगर एक भी आपको पता होगा तो आप बता देंगे। देखिए जिंक का 28 नहीं होता, पहली बात जिंक का 28 नहीं होता, जिंक का 30 होता है, पहली चीज समझ में आ गई, ठीक। कॉपर का 30 नहीं होता, कॉपर का 29 होता है, बस एक एक कम करना था आपको। मैग्नीज का 26 नहीं होता, 26 एक कम क्या होता है 25 होता है। देखिए मैंने कम किया है, 26 में एक कम किया 25, 30 में एक कम किया 29, 28 में दो बढ़ाया आपका 30, मतलब एक कम कम करना था दोनों में, एक में बढ़ाना था, ये ऊपर वाला ऊपर रख देना था केवल। और इस सवाल का जो ऑप्शन नंबर डी है, थोरियम आपका बिल्कुल सही दिया गया है, option number D will be the right answer, D will be the right answer. यहां पर ऑप्शन नंबर डी होगा। ये भी गलत लिखा, ये भी गलत लिखा, ये भी गलत लिखा हुआ है, ठीक है। बात समझ में आई सभी को अच्छे से, है ना जी, बहुत बढ़िया। चलिए थोड़ा सा इधर देखिए, इनमें से कौन सा ऐसा कथन है जो बहुत गलत बताया जा रहा है? एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट इसमें लिखा हुआ है। पहली बात कि सिल्वर आयोडाइड का उपयोग हम आर्टिफिशियल रेन में होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। क्या प्लेटिनम को सफेद सोना भी कहा जाता है? जी बहुत अच्छे। क्या आयरन पायराइट को काला सोना कहा जाता है? आयरन पायराइट्स को काला सोना कहा जाता है? नहीं। इसका मतलब कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल गलत है। इसका मतलब कि ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल गलत है। ये क्वेश्चन क्वेश्चन के हिसाब से सही है, बट यहां पर जो स्टेटमेंट लिखा है वो स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। ये आयरन पायराइट को काला सोना नहीं कहते, आयरन पायराइट को झूठा सोना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? झूठा सोना कहा जाता है। दैट मीन्स कि इसे हम लोग फुल गोल्ड बोलते हैं। क्या करते हैं? झूठा सोना, मूर्ख सोना इसे बोलते हैं, झूठा सोना, मूर्ख सोना, फुल गोल्ड इसे बोला जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, कोयले से संबंधित सही कथन कौन सा होता है, यानी कि which is the correct statement related to coal. जरा बताइए क्या लगता है जवाब क्या होगा आप लोगों को? पेट्रोल को काला सोना कहते हैं, जी बहुत बढ़िया। यहां पर एक बात बताइए कि मैंने बोला जो कोयला होता है चार प्रकार का होता है, चारों के नाम तो लिखे हुए हैं, तीन का नाम लिखा हुआ है, आपको उनके स्टेटमेंट बताने कौन सा जो है सही है कौन सा गलत है, मतलब सही कौन सा स्पेशली। तो देखिए पिट जो है आपका सबसे कोटि का कोयला था, निम्न कोटि का, ये बात सही है। लिग्नाइट को कहा जाता है भूरा कोयला कहा जाता है, ये भी सही बात है। बिटुमिनस में 70 से 85% कार्बन होता है, ये भी बात सही है। तो मतलब option number D will be the right answer.
Option number D will be the right answer. तीनों के तीनों चीजें सही हैं, ठीक है, बात समझ में आया, बहुत बढ़िया। सेशन अच्छा लगा तो शेयर करना शुरू कर दीजिए सभी के सभी लोग, और लाइक भी करते रहिएगा बात बात में, ठीक है। चलिए, चूहों के विष का रासायनिक नाम क्या है? मतलब कि यहां पर चूहों का जो विष होता है, विष का मतलब जो जहर होता है, जो पॉइजन होता है, जो माउस का पॉइजन होता है, रेट का पॉइजन, रेड पॉइजन का केमिकल नेम पूछा जा रहा है। चलिए बताइए, रेड पॉइजन का केमिकल नेम पूछा जा रहा है, क्या लगता है? इंग्लिश में लिख दिया मैंने, रेड पॉइजन का केमिकल नेम पूछा जा रहा है, बताइए क्या होगा? तो जिंक फास्फाइड होगा, क्या लगता है आपको? Zinc phosphide, zinc chloride, zinc sulphate या जिंक कार्बोनेट होता है। रेड का लोग कहते हैं ना चूहे का जहर खा, चूहे का जो है जहर बहुत, लोग कहते हैं ना मतलब चूहे का जहर रूम में रख देना कि चूहा जो है ये खा के मर जाए, ऐसा होता है। चूहे को मारने वाली दवा भी आती है बहुत सारी, तो वहां पर आपका जिंक फॉस्फेट का इस्तेमाल करोगे। क्या इस्तेमाल करेंगे आप सभी? जिंक फॉस्फाइड का इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन नंबर यहां पर A will be the right answer होगा, डी नहीं होगा, ए होगा। बहुत से डी बता रहे, सी नहीं होगा, ए होगा। A will be the right answer. अच्छा, बैकेलाइट का उपयोग खाना पकाने के बर्तनों के हत्थे में किया जाता है, बैकेलाइट का उपयोग, ठीक है, बहुत बढ़िया। यह बताइए कि वहां पर क्या होता है ऐसा, बैकेलाइट जो है क्या है? गुड कंडक्टर ऑफ हीट है। क्या बैकेलाइट को अच्छा सुचालक बोल सकते हैं हम लोग? क्या बैकेलाइट को एक विद्युत का अच्छा सुचालक बोल सकते हैं? क्या बैकेलाइट को उष्मा का कुचालक यानी कि पुअर कंडक्टर हीट बोल सकते हैं, या इसमें से कुछ भी इससे नहीं बोल सकते? चलिए बताइए, आपको नहीं पता तो मैं एक बात और बता दूं, आपके हो सकता है पेपर में आ ही जाए। तो सवाल इस तरीके का होता है कि दुनिया का पहला पूरी तरीके से संश्लेषित जो प्लास्टिक होता है ना, सबसे पहला synthesis, the first synthesis plastic, सबसे पहला सिंथेसिस प्लास्टिक, पहला संश्लेषित प्लास्टिक, सबसे पहला जो है संश्लेषित प्लास्टिक जो था, सबसे पहला संश्लेषित प्लास्टिक जो होता है वो आपका क्या होता है पता है? सबसे पहला ये बैकेलाइट ही था जो सबसे पहला संश्लेषित प्लास्टिक था, फर्स्ट सिंथेसिस प्लास्टिक था, ठीक है। यहां पे सवाल का जवाब आपका क्या लगेगा आप लोगों को? कुचालक होता है किसका? उष्मा का। तो उष्मा का कुचालक है, option number C will be the right answer, poor conductor of heat and electricity इसे बोलते हैं। अच्छा, एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान परमाणु क्रमांक क्या होगा, जल्दी से बताइए। यदि जब हम रिएक्शन दे, रिएक्ट कराते हैं किसी चीज को, मतलब क्या कहते हैं रिएक्शन, मतलब होता है ना अभिक्रिया कराते हैं, रिएक्ट कराते हैं, उस रासायनिक प्रक्रिया भी केमिकल रिएक्शन के दौरान जो आपका एटॉमिक नंबर होगा वो क्या होगा, आयतन के साथ बदलेगा, ठीक है, बात समझिएगा। क्या वो समान रहेगा या बदलते हैं या तापमान के साथ? कभी भी परमाणु जो क्रमांक होता है, एक बात बताइए, क्या कभी आपने सुना कि एटॉमिक नंबर बदल गया रिएक्शन के बाद? क्या कैल्शियम का एटॉमिक नंबर बदल जाता है जब रिएक्शन हो जाता है? तो नहीं ना। एक बेसिक सा चीज था कि ये समान रहेगा, रिमेन्स द सेम, ये समान रहता है, ये समान रहता है। Option number B will be the right answer, है कि नहीं?
ठीक है, चलिए अगला, नेत्र के किस भाग में एक वर्णक मौजूद होता है, ठीक है, जिसके कारण नेत्र भूरे और नीले या काले होते हैं, ये बताइए। यहां पर सवाल ये है, in which part of the eye is a pigment present due to which of the eye are brown, blue और ब्लैक। बताइए, क्वेश्चन को देखिए, दो बार पढ़िए, तीन बार पढ़िए, जो जैसे आपको अच्छा लगे वैसे, और पढ़ने के बाद इस सवाल का जवाब बताइए। ऑप्शन में कॉर्निया भी दिया है, ऑप्शन में कोरॉइड भी दिया है, ऑप्शन में आइरिस भी दिया है, नेत्र का चाप द्रव भी दिया है। तो यहां पे सवाल का जवाब क्या लगेगा आप बताएंगे। Option number C will be the right answer, यानी कि आपका आइरिस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आइरिस हो जाएगा। Clear, C will be the right answer हो जाएगा। बहुत बढ़िया, ठीक। अच्छा, अगला देखिए, अगला सवाल, राजस्थान भारत में निम्न में से कौन सी फसल का सर्वाधिक उत्पादक राज्य है? ये क्वेश्चन बड़ा एक आसान सा सवाल मैं लेकर आया हूं कि आप लोग इसको बता सकें। भैया राजस्थान में सबसे ज्यादा जो कहा जाता है कि जो चीज, जो फसल का सर्वाधिक उत्पादक बोला जा रहा है, किसे बोला जा सकता है? सबसे ज्यादा उत्पादक वाला जो राज्य, मतलब अगर कौन सा ऐसा फसल है जो इस राज्य में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है, इस राज्य के अंदर सबसे ज्यादा वो पाया जाता है, तो ऐसे को क्या बोला जा सकता है? ऐसे को हम सभी लोग बोलेंगे आपका क्या? मस्टर्ड। क्या बोलेंगे? मस्टर्ड बोलेंगे, यानी कि सरसों बोला जाएगा। Option number C will be the right answer. ठीक है, अच्छा ये बताइए किसको कशिश के तेल या ऑयल ऑफ विट्रोल के रूप में नाम से जाना? आप बता रहे थे ना, आप क्या कह रहे थे सर कशिश का तेल क्या होता है? लीजिए आपके सामने क्वेश्चंस आया है, ये एसएससी के आए हुए सवाल हैं, ये सवाल एसएससी में आया हुआ है, सामने आपके लिखा हुआ है। जवाब के तौर पे आप इसको क्या जवाब देंगे? एक होता है नीला थोथा, ठीक है, एक होता है नीला थोथा ब्लू विट्रॉल, एक होता है हरा थोथा ग्रीन विट्रॉल, एक होता है सफेद थोथा व्हाइट विट्रॉल। तीन प्रकार के थोथा होता है, तीन प्रकार के विट्रॉल होते हैं और तीनों को मैंने बताया हुआ है। यहां पे सवाल का जवाब सल्फ्यूरिक एसिड होगा, क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड को ही हम लोग ऑयल ऑफ विट्रॉल बोलते हैं। Option number D will be the right answer. Nitric acid नहीं होगा, नाइट्रिक एसिड बिल्कुल नहीं होगा, आप नाइट्रिक बोल रहे हैं। D will be the right answer, H two S O four जिसे कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, प्रोकैरियोटिक से यूकैरियोटिक भिन्न है भाई, प्रोकैरियोटिक से यूकैरियोटिक अलग है। अलग क्यों है, क्या अंतर है इन दोनों के बीच? जल्दी भाई, ये सवाल भी आपका बहुत ज्यादा, बहुत छोटे से पेपर में आया, बहुत बड़े पेपर में नहीं, बस एक छोटा सा पेपर था सर, एक छोटे से पेपर में सवाल आया था। जवाब दीजिए, हम वेट कर लेते हैं आपके जवाब का, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। ये दिखावे वाली पढ़ाई बहुत दिनों तक नहीं अच्छी लगती है। आप किसी को दिखा रहे होंगे छत पे बैठ के दोपहर के धूप में कि हम पढ़ रहे हैं, पड़ोसियों को दिखा रहे होंगे, बहुत लोगों को दिखा रहे होंगे, और जब कोई देखता होगा तो आप और भी मन से दिखाने लगते हैं कि हम पढ़ भी रहे हैं। ये सब चीज़ें अब शोभा नहीं देती। अब इन सब समझदारी के, ये सब समझदारी के लक्षण नहीं है।
एक समझदारी वाला अपने अंदर लक्षण लाइए कि हम पढ़ रहे हैं तो पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं तो नहीं पढ़ रहे हैं, मन नहीं है तो नहीं पढ़ रहे हैं। तो मन तो आपका बहुत कुछ होता है, पर एक बार तरफ जब मन कुछ कहे तो आप एक तरफ ये सोच भी लिया करिए कि आप किस कंडीशन में अभी हैं, आप कौन सी कंडीशन में अभी हैं, आपकी जो वैल्यू है अभी, आपकी जो वैल्यू है वो क्या है। उस चीज़ को जब आप सोचोगे ना तो आपको अपने आप अंदर से एक आग लग जाएगी कि सही बात है, हम क्या हैं इस समय, कुछ नहीं है, एक स्टूडेंट है, पढ़ाई कर रहे हैं बस, और क्या कर रहा है, कुछ भी नहीं। ठीक, चलिए तो यहां पर सवाल का जवाब क्या हो जाएगा, अस्पष्ट झिल्ली जिसे कहते हैं एब्सेंस ऑफ, यहां पर ऑब्स्क्योर मेम्ब्रेन बोला जाता है, झिल्ली की अनुपस्थिति, option number A will be the right answer. ठीक है, चलिए आगे देखिए, इनमें से कौन सा यूकैरियोटिक कोशिका की विशेषता नहीं है? Which of the following is not a character of eukaryotic cell. ये बताइए कि ऐसा कौन सा इसमें स्टेटमेंट है, कैसा इसमें कौन सा स्टेटमेंट है जो आपके यूकैरियोटिक कोशिका में, यूकैरियोटिक सेल में, मतलब आप ये होता है कि यूकैरियोटिक कोशिका से संबंधित ही नहीं है, बताइए। और हम टीचर हैं आपके, हम सब जानते हैं आपकी चीजों का, ठीक है, हम ये सब समझते हैं। अगर मैं 10% को निकाल दूं तो 90% बस ख्वाब देखने हैं कि कोई आएगा, कोई कहेगा, कोई आता है कहता है कि नहीं ये वाली नौकरी करो ये अच्छी है, कोई आता है कहता है ये वाली नौकरी करो, और आपको हर एक नौकरी अच्छी लगने लग जाती है। फिर आप अपना मिशन भूल जाते हैं कि अरे मैं तो इसकी तैयारी कर रहा था, मैं अब उस तैयारी पे जा रहा हूँ। मिशन नहीं भूलना है, मिशन भूल जाएंगे तो काम नहीं होता। मिशन एक रखिए, आप जो कर रहे हैं सही है, आप जो कर रहे हैं गलत नहीं है सर, आप सबकी तरह आप भी एक ही जैसा काम करेंगे। अगर घर में दो आर्मी बन गए हैं, दो लोग आर्मी में हैं, दो लोग पुलिस में चले गए, ठीक है, तो आपकी जरूरी है कि आप भी पुलिस में जाइए? क्या कोई जरूरी है कि आप आर्मी में जाइए? जहां आपको मिल रहा है मौका वहां पे आप हाथ मारिए ना, जहां पे मौका मिल रहा है वहां पे चीजों को संभालिए, वहां पर अपने आप को आगे बढ़ाइए। बात समझ रहे हैं? चलिए यहां पर एक बात समझिएगा, यूकैरियोटिक में कभी भी प्लांट सेल का क्लोरोप्लास्ट नहीं होता, तो option number D will be the right answer यहां पर प्लांट सेल में याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, इनमें से कौन सा लगभग प्रत्येक कोशिका में पाया जाने वाला गुण नहीं है? मतलब क्या है? मतलब यह होता है कि which of the following is not a property of found in almost every cell. Her cell में यह चीज नहीं पाई जाती। इसमें ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी या कौन सा ऐसा गुण है जो गुण आपको कोशिका, हर सभी कोशिका में नहीं दिखाई देगा, मतलब सभी कोशिका में यह चीज हो भी नहीं सकती है। और आपको सच में अगर पढ़ाई की है, आपने पढ़ा है, अच्छे से समझा है, तो मैंने दो चीजें बताई थी कि पादप कोशिका, जंतु कोशिका, plant cell, animal cell. Plant cell जिसमें आपका सेल वॉल क्या होता है, पाया जाता है, एनिमल सेल जिसमें आपका सेल वॉल नहीं पाया जाता। इसका मतलब यह है कि यहां पर option number A will be the right answer. तो कैसे हो गया कि सभी गुणों में होता है, ये किसी किसी में होता है, किसी में नहीं होता। बात समझ में आया?
बहुत बढ़िया। न्यूक्लियस नहीं, न्यूक्लियस तो आपका सब में होगा, न्यूक्लियस तो सभी में पाया जाता है, बिना न्यूक्लियस का तो सेल का कोई काम ही नहीं है। न्यूक्लियस तो सेल का दिमाग होता है, कोशिका का मस्तिष्क है न्यूक्लियस, कोशिका कंट्रोल करने का काम करता है सेल को, ठीक है। अच्छा, एक हल्के से पीले रंग का गाढ़ा तरल पदार्थ है जो रक्त के आयतन लगभग 55% होता है, बताइए क्या होगा। और सच बताऊं तो यह सवाल आपका एसएससी सीएचएसएल में पूछा हुआ था, ये एसएससी के सीएचएसएल में सवाल आया था और सवाल बड़ा ही एक आसान, इतना आसान सवाल है, आप रियलिटी आप नहीं मान रहे हो, आपको देखने में थोड़ा बहुत ज्यादा कठिन लग रहा होगा, पर सच बताएं तो ये आपका आसान सवाल है। और जवाब के तौर पर आप बताएंगे प्रद्रव्य जिसे कहते हैं, प्रद्रव्य जिसे कहा जाता है, option number A will be the right answer होगा यहाँ पे, ठीक है। अगला, दो समान माप वाले युग्मकों के संलयन से शैवाल में होने वाले लैंगिक जनन को क्या कहा जाता है? मतलब यह है कि एल्गी में रिप्रोडक्शन होता है, शैवाल में रिप्रोडक्शन होता है, जनन होता है, ठीक है। सवाल ये कह रहा है what is the sexual reproduction that occurs in algae by the fusion of two gamete of equal size. अगर इक्वल साइज के हैं, बराबर आकार के हैं और आपस में अगर फ्यूज कर रहे हैं तो ये आपस में फ्यूज मतलब संगलन तो हो रहा है समान माप वाले युग्मकों का, तो संगलन समान माप वाले हो रहा है, इक्वल साइज वालों का हो रहा है, उसको क्या बोलेंगे? उसको हम लोग बोलेंगे समयुग्मकी, जिसे बोला जाता है, हम लोग होमोजाइगस बोलते हैं। होमो का मतलब एक जैसा, होमो का मतलब क्या होता है? सेम, होमोजाइगस, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सम समयुग्मकी होता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, जिन प्राणियों में उन्हें कोशिकाएं तीन भ्रूणीय स्तरों में व्यवस्थित होती है उन्हें क्या कहते हैं? जहां पर एनिमल्स की अगर बात करें, cell are arrange in the three embryonic level, हमने आपको बताया होगा थ्री, थ्री एम्ब्रियोनिक लेवल के बारे में हमने बताया होगा, तो बताइए इसे कहते क्या है? डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक या फिर आपका बाहरी त्वचा एक्सोस्केलेटन, क्या एक्सो एक्सोस्केलेटन क्या बोला जाएगा? बेसिक सी बात है, एक्सोडर्मिस, एंडोडर्मिस, आपका जो है ट्रिप्लो, ट्रिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लो का मतलब होता है ट्राई मतलब तीन लेयर, और आपको पता है एम्ब्रियो में तीन लेयर पाई जाती हैं, एम्ब्रियो में तीन लेयर पाई जाती हैं, मेसोडर्म, एंडोडर्म, है ना, बताया था कि नहीं, एक्सोडर्म, एंडोडर्म, एक्सोडर्म, मेसोडर्म। तो ऑप्शन नंबर आपका C will be the right answer. नियत चाल से गति करने वाली वस्तु की दूरी समय ग्राफ एक। अब इस क्वेश्चन को आज आप होमवर्क के तौर पे ले जाएंगे, ये सवाल आज आपका होमवर्क में होगा, इसको आज आप होमवर्क के तौर पे ले जाएंगे और सवाल होमवर्क का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में सभी लोग बताएंगे। अब मैं क्या नया ले आया हूं, क्या कुछ नया होने वाला है, उस नए के ऊपर बात करने वाले हैं। तो सर ये देखिए आप लोगों की तैयारी, जीके जीएस साइंस सब कुछ आपकी तैयारी लिखा है। जीके जीएस अब की बार सिलेक्शन पर वार 300 बटे तीन सौ तैयार। कह रहे थे कैसे होगा क्या होगा, तो सर 14 जनवरी से, कब से, तो आप याद रखिएगा ये आपका शुरू हो रहा है 14 जनवरी से, 14 जनवरी 2024, तब से 14 जनवरी से लगातार आपको चलेगी क्लास। ये 4 बजे शाम से चलेगी, 4 से 5, 5 से 6, 6 से 7, ऐसे आपकी ये क्लास होने वाली है। तो जरूर जुड़िएगा 14 जनवरी से। 14 जनवरी से क्लासेस में बहुत जबरदस्त क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। और जो बचा हुआ स्टूडेंट है वो भी शेयर कर दें उन सभी। ये मत सोचिए कि इधर उधर, हम समझते हैं आप बहुत चालाक इंसान हैं, बहुत समझने की कोशिश करते हैं आप, वो चालाकी बंद कर दीजिए, थोड़ा सा इधर दिमाग लगाइए, भला अपना भी करिए और भला कर भला तो हो भला। ये गलत नहीं है, ये सच्चाई है। भगवान भी बैठा देखे ही रहा होगा इस चीज़ को कि कौन सच्चाई है कौन झूठा है। तो उस बात पे 14 जनवरी से जरूर जुड़िएगा आप सभी लोग, और लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। कमेंट आप सभी लोगों का मुझे चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब भी सभी लोग करेंगे। और अब आइए बैचेस के ऊपर हम लोग बात करते हैं। देखिए सर, बैचेस आपकी पर डे चल रही हैं, बैचेस आपको हर रोज़ मिल रहा है। हाँ, किस दिन एक आध दिन दिक्कत हो जाती है मुझे, जैसे आज मेरा 4.0 में बैच नहीं हुआ, मुझे याद है, क्योंकि कल रात में मुझे कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ गई थी जिस वजह से मैं नहीं उठ जो है उठ पाया, क्योंकि बहुत ज़्यादा तबीयत खराब हो गई थी मेरी, कुछ वोमिटिंग वोमिटिंग हो गया था उस वजह से। तो उस चीज़ को छोड़िए। Vinayak batch 5.0 Bihar SSC inter level की तैयारी बेसिक से शुरू कर रहा हूं। जो स्टूडेंट अभी भी लगता है कि नहीं सर अब मुझे एक कुछ करना है, कुछ बढ़िया करना है, अपनी तैयारी को एक बहुत सही दिशा में एक बार मजबूत तरीके से तैयार करना है सर हमें एक बार, केवल उस एक बार के लिए आप ये सोच के नहीं आ रहे हैं कि सर इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा है, पर आप ये नहीं सोच रहे हैं कि उतने में जितने आप इससे ज़्यादा अब तक खर्च कर चुके हैं, आपके ऊपर चीज़ें खर्च हो चुकी हैं। बस अगर इस खर्च से अगर आप एक बार में तैयारी अच्छी हो जाती है तो मुझे लगता है इससे बढ़िया कुछ भी नहीं है। अगर नहीं है, विश्वास कर कर एक बार आप मान के चलिए, क्योंकि जो विश्वास किया है सर उसका बहुत भला हो रहा है अब। तो वाई आठ सौ अड़तीस का कूपन कोड आप लगाएंगे, Y eight three eight discount coupon code है। बैच है आपका विनायक बैच 5.0, 23 जनवरी से शुरू होने वाला है, ठीक। और इसी के साथ अगर आप मॉक टेस्ट को मंगाना चाहते हैं बिहार एसएससी का, अगर ये मॉक टेस्ट मंगाना चाहते हैं जिसमें एक क्वेश्चन एक सेट में डेढ़ सौ सवाल होंगे, पेपर जैसे मिलेगा आपको, वैसा ही सवाल आपको डेढ़ सौ एक सेट का, मतलब पंद्रह सेट आपके घर पे पहुंचाया जाएगा। अगर आप वाई आठ सौ अड़तीस यस का कूपन कोड लगा के, वाई आठ सौ अड़तीस यस भूलना लगाना मत भूलिएगा, इस कूपन कोड को लगा के अगर आप मंगाते हैं तो। और यदि आप बुक मंगा रहे हैं, जो कि इसमें एक स्पेशल ऑफर चल रहा है बहुत कम दामों पे, मात्र यहाँ पर समझ लीजिए कि इसमें 25 से 30 परसेंट का डिस्काउंट इस पर मिल गया आप। तो 595 की बुक थी, अब और भी सस्ती हो गई है। और reasoning math complete kit book मंगा लीजिए, जीके जीएस साइंस सब है। तो आपको ये आपको मिलेगा बिहार एसएससी के लिए वाई आठ सौ अड़तीस यस का कूपन कोड लगाने के बाद, ठीक है। अब पेड क्लास कहां से मिलेगा, कैसे मिलेगा, जरा आप लोग ध्यान नहीं देते, आप लोग चले जाते हैं। पहले इधर देखिए, गूगल आप जानते हैं ना, गूगल खोलना आता है फोन में, क्रोम खोलना आता है, गूगल क्रोम खोलिए आप लोग। वहां पर जब गूगल क्रोम पे आप आते हो तो एक बार एक काम करिए, टाइप में आपके कीबोर्ड होगा मोबाइल में, सर्च करिए अड्डा 24/7 ऐसे लिखिए, ठीक है। क्या लिखेंगे, 24/7। सीधा आप कुछ मत करिए, अड्डा 24/7 आप ऐसे करके सर्च करिए, आपको देखिए यहां पर ऐसे दिखने लगेगा गूगल पे, ठीक। आप यहां पर क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप ऐसा कुछ चीज देखेंगे और इसमें आपसे कहा जाएगा कि अपने आईडी लॉगिन कर लीजिए, चाहे आप अड्डा का एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए। तो आप इंस्टॉल कर लीजिएगा दो मिनट के अंदर, बीस एमबी का एप्लीकेशन है। ऑल कोर्स पे जाने के बाद स्टेट एग्जाम पे आइएगा। स्टेट मतलब हमारा राज्य कौन सा है, बिहार है। बिहार इतना तो समझते हैं ना कि बिहार हमारा राज्य है, यहां तक तो आ जाए। अब इसके बाद का पड़ाव समझिए। बहुत लोग BSSC Inter Level की मांग कर रहे हैं, तो BSSC Inter Level में एडमिशन के लिए यहां लिखा हुआ है जबरदस्त तरीके से BSSC Inter Level, आप सेलेक्ट कर लीजिए। और जब आप सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपको देखिए पहली बात कि अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो इसको ले लीजिए, इसको लेना चाहते हैं तो इसको। ये क्या है सर, इसमें आपको जो बुक हम दिखाएं अभी वो बुक भी मिलेगा, साथ में जो अभी आपको मॉक टेस्ट मैंने दिखाया है 230 से ज्यादा मॉक टेस्ट की सीरीज मिलेगी और आपको थ्री ई बुक्स मिलेंगे ये आले में। और ये क्या है, विनायक बैच 5.0 है, कूपन कोड वाई आठ सौ अड़तीस ही लगेगा आपका। बाय नाउ पे क्लिक करिएगा, इंटर कूपन कोड यहां पर आपका आएगा और इंटर कूपन कोड आपको यहां पे ऐसे सर्च करना है वाई एट थ्री एट और अप्लाई करना है। अप्लाई के बाद देखिए यही कोर्स मात्र आपको 919 का मिल रहा है, ठीक, 919 का मिल रहा है। तो जो स्टूडेंट हमारे हैं, जो विद्यार्थी लगता है कि नहीं सर आना है, और वही आएंगे जिनको पढ़ना है, मजाक नहीं करना। पढ़ाई जिनको लगती है, पढ़ाई करनी इंपॉर्टेंट है जीवन में। पढ़ाई के बाद अब हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है, कोई रास्ता नहीं है सरकारी नौकरी के अलावा, तो सर वही लोग यहाँ पर पधारेंगे, वही लोगों का मैं स्वागत भी करूंगा बहुत ही अच्छे तरीके से। और जो जुड़ा है एक बार भी नहीं कहता सर मजा नहीं, सब सीधा ये कहते सर ऐसा लगा समय का पता ही नहीं चला। ये रिस्पॉन्स जब मिलने लगता है तो एक गुरु को अपने आप में होता है ऐसा क्या, तो ये रिस्पॉन्स वो स्टूडेंट दे रहे हैं इस समय, इतना मतलब अच्छा लगना लगता है। तो अगर आपको लग रहा हो तो कूपन कोड आप लोग क्या यूज करेंगे, डिस्काउंट कूपन कोड आपका वाई आठ सौ अड़तीस हो जाता है Deepank Sir का, और आप यूज करके आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। और यदि आपको बुक भी मंगाना है, अगर आपको घर पे अपने बुक मंगाना है, यदि आप वो मॉक टेस्ट अपने घर पे मंगाना चाह रहे हैं, या आप वो सिद्धि विनायक वाला जुड़ना चाह रहे हैं, तो आपको कूपन कोड लगेगा वाई आठ सौ अड़तीस यस, ठीक, ये वो कूपन कोड है। तो ये इंफॉर्मेशन मुझे आप लोग देनी थी, पहुंचानी थी। क्लास होने के खत्म होने के बाद आप जाके एनरोल कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच, अपना ध्यान रखिए, ठीक है। और ऑनलाइन पेमेंट होगा आपका, यहाँ पर कंटिन्यू करने के बाद अपना नंबर उम्बर डालेंगे और आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे, कैश नहीं है, ऑनलाइन है पेमेंट, पेटीएम होगा, गूगल पे, फोन पे, जो भी आप यूज कर रहे हैं आप ऑनलाइन पेमेंट करके उसे एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। आपके फोन में गूगल पे नहीं चलता, आप किसी और के फोन से गूगल पे स्कैन करवा के करवा सकते हैं उसमें, ठीक। चलिए, तो thank you so much, take care, अपना ध्यान, अपने परिवार का, अपने माता पिता का ख्याल रखिए। मुलाकात होगी हमारी आपकी कल, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद, नमस्कार।